हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 02 का 6 जून के क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करने वाले हैं, जो कल आपका एग्जाम हुआ था। बहुत सारे बच्चों के मेरे पास कमेंट्स मैसेज आ रहे थे कि सर ये जो क्वेश्चन पेपर था बहुत टफ था, समझ में ही नहीं आ रहा था किस तरह से आंसर लिखना है, क्या लिखना है, हमें ये पता ही नहीं चल रहा था। तो दोस्तों सिंपल सा मैं ये जानता हूँ आपको, मैं शुरू से आपको बता रहा हूँ, आप किसी भी लेसन को घोल कर पी गए हो, पूरा रट लिए हो, पर अगर आपको ये नहीं पता कि क्वेश्चन किस तरह का बनता है इस लेसन में, एग्जामिनर किस तरह के क्वेश्चंस पूछ सकता है, तब आप नहीं लिख कर आ सकते, आप क्वेश्चन पेपर को सॉल्व नहीं कर सकते, नहीं कर पाओगे, ये गारंटी है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर को समझना होता है, और क्वेश्चन चैप्टर के अंदर में क्या बनेगा, आंसर तो आपको समझ में आ गया, आपने चैप्टर पढ़ लिया, पूरा पूरा रट लिया, तो आपको समझ में आ गया कि आंसर ये है, पर क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा सकता है, किस किस तरीके से पूछा जा सकता है, वो हमें क्लियर होना चाहिए। जब तक वो क्लियर नहीं है, आप समझ के चलो कि आप कुछ नहीं कर सकते, एमए पास नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हमें समझना होता है कि क्वेश्चन किस तरह के हैं। और आज का ये जो वीडियो है, जो भी कल एग्जाम देकर आए, अगर आज वो वीडियो देखेंगे तो आपको ये लगेगा कि यार ये वाला क्वेश्चन इस तरीके से करना था, यार ये वाला तो मैंने कर रखा था, ये वाला तो वीडियो मैंने देखा था, ये वाला तो टॉपिक मैंने पढ़ा था, इस तरीके से आपको फील होने वाला है, क्योंकि बहुत ही ईजी क्वेश्चन पेपर था। ठीक है, पिछले साल के मुकाबले भी देखोगे तो बहुत ईजी था, ये भी मैं कह सकता हूँ। ठीक है, तो जून 2023 का क्वेश्चन पेपर है, 6 जून को एग्जाम होता है MHI 02 का। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन पेपर को, डिटेल में समझते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन थे, कितना करके आना था, किस तरह से करके आना था, तो कितने नंबर बन सकते थे, कितने नंबर का हमें टारगेट लेके चलना चाहिए था, वो सब कुछ हम यहाँ पे डिटेल में बात करने वाले हैं। तो जून 2023 का क्वेश्चन पेपर MHI 02, जिसके हमारे बुक का नाम है आधुनिक विश्व, जिसके अंदर हम बात करते हैं कि मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर में किस प्रकार से परिवर्तन हुआ, समय के साथ में इसकी राजनीति के अंदर में क्या परिवर्तन होता चला गया, इसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करें तो 3 घंटे का टोटल टाइम मिलता है सॉल्व करने के लिए, 100 नंबर का हमारा पेपर होता है, 5 क्वेश्चन को हमें अटेम्प्ट करना होता है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमेशा मैं बोलता हूँ, जिसके बेसिस पे ही नंबर मिलते हैं, आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर लिखते समय वर्ड लिमिट को फॉलो करना होता है। अगर आप वर्ड लिमिट को फॉलो करके आंसर लिख रहे हो तभी आपको नंबर मिलेगा। वर्ड लिमिट हमारा क्या है, 500 वर्ड के अंदर में ही हमें आंसर लिखना होता है। चलिए हम सबसे पहले अपने पहले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और पहले क्वेश्चन को देखते हैं क्या है। ऑलमोस्ट मान के चलो 70% ऐसे स्टूडेंट थे जिन्होंने पहले क्वेश्चन को छोड़ दिया, जो The E Nub से पढ़ रहे थे, उन्होंने 70% ऐसे स्टूडेंट थे जो पहले क्वेश्चन को छोड़कर आ गए। और अगर आप कल जो मैंने क्वेश्चन पेपर मॉर्निंग में सॉल्व करवाया था, ठीक है, जून 2022 वाला, अगर आप उस क्वेश्चन पेपर को देख के जाते तो आप ये वाला क्वेश्चन कर लेते। देखो अगर हमें क्वेश्चन समझ में नहीं आता है ना, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आज भी अगर ये वीडियो कोई देख रहा है ना, तो मैं उसको ये सलाह दूंगा कि अगर आपको कोई भी क्वेश्चन समझ में नहीं आया, कोई बड़ी बात नहीं है, समझ में नहीं आता, तो आप क्या करो, लास्ट जो मतलब इंग्लिश वाला जो वर्जन है ना, ठीक है, इंग्लिश वाला जो वर्जन है उसको भी जरूर देखें। ठीक है, अब देखो हिंदी में यहाँ पे लिखा हुआ है स्वच्छंदतावादी, यहाँ पे लिखा हुआ है, पर इंग्लिश के अंदर में लिखा हुआ है रोमांटिक। ठीक है, तो अब कल मैंने ये विचारधारा पढ़ाई थी आपको कि रोमांटिक की विचारधारा क्या थी, रोमांटिक्स की विचारधारा किस प्रकार की थी, ये मैंने सारा आपको बताया था। ठीक है, जिसके अंदर हम बात क्या करते हैं कि जैसे ज्ञान उदय हुआ, ठीक है, ज्ञान उदय मतलब क्या कि लोगों की जनजागृति आई, लोग जो एक अंधविश्वास था उसके खिलाफ जागरूक हो पाए, ठीक है, लोग तकनीक विज्ञान की ओर बढ़ पाए, लोग किस तरह से विकास कर सकते हैं, किस तरह से व्यापार कर सकते हैं, किस तरह से विज्ञान का उपयोग कर सकते हैं, उसकी ओर बढ़ पाए, ठीक है, धर्म का जो अंधविश्वास था उसको तोड़ पाए। तो ये सारा ज्ञानोदय का कार्य करता है। पुनः जागरण के अंदर हमने पढ़ा कि किस प्रकार से लोगों की दोबारा से जन जागृति होती है, ठीक है, कैसे लोगों के पास दिमाग आता है, कैसे वो धर्म के खिलाफ खड़े हो पाते हैं, जो धर्म का इतना ज़्यादा मतलब दबदबा था, ठीक है, जो चर्च व्यवस्था थी किस तरह से मतलब लोगों को ख़त्म कर रही थी, लोगों के विचारधारा को ख़त्म कर रही थी, ठीक है, किस तरह से उनको अंधविश्वास में ढकेल रही थी, उसके खिलाफ किस तरह से पुनः जागरण होता है उसके बारे में हमने पढ़ा। ज्ञानोदय के अंदर हमने पढ़ा कि किस तरह से विज्ञान का रोल है, तकनीक का किस प्रकार से रोल है। उसके बाद अगला यहाँ पे जो विचारधारा आता है जिसे हम रोमांटिक विचारधारा बोलते हैं, ठीक है, रोमांटिक ज्ञानोदय या रोमांटिक विचारधारा, जो एक तरह से आलोचना करते हैं, किसकी, ज्ञानोदय की आलोचना करते हैं, ठीक है, ज्ञानोदय की आलोचना करते हैं, जिसके अंदर में वो कहते हैं कि भैया आपने ये तो बता दिया कि धर्म के बंधन को तोड़ दो। ज्ञानोदय में क्या बोला गया कि जो भी अंधविश्वास है उसको तोड़कर बाहर निकलो, तोड़ तो दिया पर उसके बाद करना क्या है ये तो बताओ। मैंने आपको बोल दिया कि आप मेरी वीडियो को देख लो, तो अरे यार वीडियो किस बच्चे के लिए है, कौन सी वीडियो देखनी है वो भी तो आपको आइडिया हो। अगर आप MHI 05 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, अभी जो आपका एग्जाम होने वाला है, ठीक है, MHI 04 का जो उसका एग्जाम होने वाला है, तो आप कौन सी वीडियो देखोगे? तो भाई लास्ट 5 ईयर की वीडियोस देखो, ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो देखो, वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर इस समय आप बुक खोल कर बैठ जाओगे, कोई दूसरी वीडियो के अंदर में मैंने बोल रखा है कि इस वीडियो को देख लो, तो आप उस वीडियो को देख रहे होगे तो नंबर नहीं मिलेंगे ना। तो जो जरूरी है उस चीज़ को देखो, सिंपल सी बात। तो यहाँ पे ये रोमांटिक वालों ने ये बोला कि आपने ये बोल दिया कि ज्ञान धर्म के बंधन को तोड़ दो, पर उसके बाद क्या करना है ये तो बताया नहीं आपने, ठीक है। यहाँ पे कहते हैं कि प्राचीन नैतिकता को बदल दिया जाता है, ठीक है, मतलब जो उस व्यवस्था, एक ऐसी व्यवस्था को उत्पन्न कर दिया उन्होंने, उसके मतलब उसके बदले में उसकी कोई ऑप्शंस नहीं दिया कि इसकी जगह पे क्या करना है, ठीक है। वो कहते हैं कि प्राचीन जो नैतिकता व्यवस्था था उसको बदल दिया गया, परंतु कोई नैतिक जो परंतु कोई निश्चित नैतिक व्यवस्था स्थापित नहीं की गई। आपने पुरानी चीज़ों को तो बदल दिया पर उसकी जगह पे कोई नया चीज़ तो स्टैब्लिश करो, वो भी आपने नहीं किया। ये यहाँ पे बात की जाती है। साथ साथ में कहते हैं कि औद्योगिक प्रगति और वैज्ञानिक आविष्कार ने समाज के परिवेश में जरूर बदल दिया, पर नए परिवेश का लाभकारी परिवेश थी या नहीं थी इसकी भी स्थापना नहीं की जाती है। मतलब देखो, जो नई तकनीक आई, वैज्ञानिक पद्धति आई, औद्योगिकरण आया, औद्योगिक क्रांति आई, ठीक है, औद्योगिक प्रगति आई, वैज्ञानिक आविष्कार आए, उसने समाज को तो बदल दिया, पर उस नए परिवेश के अंदर में लोग एडजस्ट कर पा रहे थे, नहीं कर पा रहे थे, किस तरह से रह पा रहे थे, नहीं पा रहे, रह पा रहे थे, ठीक है, उसकी स्थापना से क्या परिवेश लाभकारी बना या नहीं बना उसके बारे में उनको पता नहीं चला, ठीक है। तो यहाँ पर ज्ञानोदय के बाद जो रोमांटिक चिंतकारी जो चिंतक आते हैं वो इसके बारे में बात करते हैं। तो इसको कई सारे नाम से भी बोला जाता है, इसको स्वच्छंदतावादी भी बोला जाता है, रोमांटिक्स भी बोला जाता है, ठीक है, इसको आ, मतलब ज्ञान ज्ञान का वो भी बोला जाता है, ज्ञान का प्रगति और ज्ञान का भी बोला जाता है, युग के तौर पे, प्रबोधक युग के तौर पे भी बोला जाता है।
जो अलग तरीके से एक अलग विचारधारा लेकर आए कि किस तरह की क्या चीज़ें रहती हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पर कौन कौन से इतिहासकार आए, किस तरह से आए, क्या क्या चीज़ें हुई इसके अंदर में, आप वो बता सकते हो कि किस तरह से विकास को लेकर अपोज किया उन्होंने ज्ञानोदय की विचारधारा को, ठीक है, समझ में आता है। अगला जो हमारा क्वेश्चन आता है, प्रजातांत्रिक और ऐतिहासिक प्रक्रिया का संक्षिप्त में चर्चा कीजिए। अब देखो जो ये प्रजातांत्रिक वाला टॉपिक है ना, वो वो भी टॉपिक बहुत ईजी है। आप नॉर्मल से बात करो, एक समझो इस तरह से, प्रजातांत्रिक मतलब क्या होता है, प्रजा मतलब क्या होता है लोग, आम लोग, तांत्रिक मतलब व्यवस्था, लोकतंत्र मतलब क्या होता है, लोग मतलब आम जनता, मैं, आप, तंत्र मतलब क्या होता है व्यवस्था, जनतंत्र मतलब क्या होता है, जन मतलब लोग, मैं और आप, तंत्र मतलब व्यवस्था। तीनों वर्ड का मतलब एक ही है, लोकतांत्रिकरण, प्रजातांत्रिकरण, जनतांत्रिकरण, तीनों का मतलब एक ही है। अगर इसकी जगह कुछ और भी आ जाता है ना तो भी मतलब एक ही बनेगा, अगर आप थोड़ा सा उस वर्ड को समझोगे तो। अब ऐतिहासिक प्रक्रिया की संक्षिप्त में विवरण दीजिए। अब देखो लोकतंत्र के अंदर में क्या होता है, लोकतंत्र के अंदर में अलग अलग पार्टियां हैं, Aam Aadmi party, BJP party, Congress party, अलग अलग पार्टी है। कैसे इसका निर्माण हुआ, तो एक इस तरह से मान के चलते हैं कि जैसे एक क्लब होता है, फुटबॉल क्लब बनता है कि भैया आ जाओ मैच खेलेंगे, क्रिकेट मैच खेलेंगे, फुटबॉल खेलेंगे, तो पाँच छह टीम बन गई, टीम आपस में कोऑर्डिनेट कर रही है किस तरह से चल रही है, और वही आगे चलकर एक तरह से मान लो राजनीतिक पार्टी का रूप बन सकती है। तो इस तरीके से बताया जाता है। और एक लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंदर में नौकरशाही का क्या रोल है, नौकरशाही राजनीतिक पार्टियों का क्या, किस प्रकार से उदय हुआ, किस प्रकार का रोल है, उसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। किस तरह से अलग अलग देशों के अंदर में किस प्रकार से संगठित होते गए, जनता के ऊपर में क्या इसका इंपैक्ट रहा, जनता को सही रूप से सुचारू रूप से चलाने के लिए, उसको कानूनीबद्ध करने के लिए, ठीक है, और सबके ऊपर में अंकुश लगाने के लिए, कानूनी अंकुश लगाने के लिए किस प्रकार का रोल रहा, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं, ठीक है। प्रजातांत्रिक ऐतिहासिक प्रक्रिया किस प्रकार से रही है, जहाँ पे लोकतंत्र <clears throat> लोगों को दिया जाता है, लोगों को अधिकार दिया जाता है, फंडामेंटल राइट्स की बात की जाती है, किस तरह के अधिकार है लोगों के पास में, उन अधिकारों की रक्षा कैसे हो सकता है, हनन करने पे क्या चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है, उन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया जाता है। तो मतलब क्या है, लोकतांत्रिक व्यवस्था किस प्रकार का रहा उसके बारे में ये वाला क्वेश्चन आप अगर दो जून 2022 का क्वेश्चन पर देखोगे MHI 02 का, जो मैंने मॉर्निंग में करवाया था, वीडियो डाल रखा है मैंने, पहला क्वेश्चन दूसरा क्वेश्चन दोनों आया हुआ था उस क्वेश्चन पेपर के अंदर में। तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जहां पे हम बात करते हैं सामंतवाद से पूंजीवाद की ओर संक्रमण का आलोचनात्मक परीक्षण। देखो सामंतवाद के अंदर में मैंने आपको बताया कि सामंतवाद के टोटल दो चरण हुए, जिसमें पहला चरण के अंदर में आ जाता है नौवीं से ग्यारहवीं शताब्दी, दूसरे चरण के अंदर में आता है ग्यारहवीं से चौदहवीं शताब्दी। पहली शताब्दी, पहले चरण के अंदर हम बात करते हैं श्रम के बारे में कि वहां पे श्रम को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई। दूसरे दूसरे दौर के अंदर में आ जाता है उत्पादन के बारे में बात करते हैं कि उत्पादन पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया कि किस तरीके से उत्पादन को बढ़ाया जा सकता है, जनसंख्या की किस तरह से विस्तार हो रहा है, कृषि का उत्पादन किस तरह से ग्रो कर रहा है, इसके बारे में जोर दिया गया। सामंतवाद के अंदर में क्या हुआ कि अब जैसे छोटे छोटे जो सामंत थे जो उस तरह से धीरे धीरे क्या किया, उत्पादन को जोर देने लगे, कर व्यवस्था को उन्होंने स्ट्रॉन्ग किया, जो उत्पादन के ऊपर में जोर दिया, नए नए तकनीकों का उपयोग करना स्टार्ट किया, और वही चीज़ें सामंतवाद से पूंजीवाद की ओर संक्रमण का कारण बनती है। किस प्रकार से शहरीकरण की ओर बढ़ता रहा, नई बाजार व्यवस्था किस तरह से अपनाई गई, नई बाजार व्यवस्था के कारण से पूंजीवाद को कितना इंपॉर्टेंस मिला, और यही पूरी प्रक्रिया जो होती है सामंतवाद को पूंजीवाद से की तौर ले जाता है। ठीक है, समझ में आता है।
अगला क्वेश्चन हमारा आता है, औद्योगिकरण के सामाजिक संरचना पर प्रभाव की व्याख्या कीजिए। औद्योगिकरण के ऊपर में सामाजिक संरचना का प्रभाव किस प्रकार से पड़ा। औद्योगिकरण क्या होता है? इंडस्ट्रियलाइजेशन एक तरह से मान के चलो, जहाँ पे नई नई तकनीकों के सहारे नई नई क्षेत्र के अंदर में कार्य किए जाते हैं, उद्योग लगाए जाते हैं, इंडस्ट्रीज लगाई जाती है, जिसको हम इंडस्ट्रियलाइजेशन कहते हैं। तो उसका सामाजिक संरचना पर प्रभाव क्या पड़ा? अब देखो, सामाजिक संरचना के अंदर में प्रभाव क्या पड़ता है? आर्थिक रूप से वो सक्षम बन पाते हैं। अब नई इंडस्ट्रीज लग रही है बिहार की, कल मैंने एक अपने व्हाट्सएप स्टेटस लगा रखा था कि बिहार किस तरह से नीचे डिक्लाइन होता चला गया, अब धीरे धीरे वापस आने की कोशिश करा, पर कितना टाइम लग जाएगा। मतलब उसने मान लो अपना सौ साल खो दिया। जो आज स्टेट है, अगर दिल्ली जैसा वो स्वरूप पाना चाहता है, दिल्ली जैसा छोड़ो, दिल्ली छोड़ो, अगर वो यूपी जैसा भी इस, इस समय पाना चाहता है ना, तो कम से कम उसको पचास साल लगेंगे यूपी जैसा बनने में आज के समय में, ठीक है। तो उसका रीज़न क्या है सबसे बड़ा कि औद्योगिकरण वहाँ पर नहीं है। आज दिल्ली के अंदर में औद्योगिकरण है, दिल्ली के अंदर में तकनीक है, दिल्ली के अंदर में उद्योग है, बड़े बड़े इंडस्ट्रीज है, तो लोग अलग अलग जगह से आ रहे काम करने के लिए, ठीक है। मेरे एक दोस्त है, वो बेंगलोर गया काम करने के लिए, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी होटल इंडस्ट्रीज हैं, उसको वहाँ पे ऑफर मिला काम करने के लिए। वो बिहार क्यों नहीं गया? क्योंकि बिहार में कोई उस तरह का इंडस्ट्रीज उतना बड़ा नहीं देखने के लिए मिलता है। एक फ्रेंड है, वो काम करने के लिए यूरोप गया है, ठीक है। तो वो यूरोप क्यों गया भाई? क्योंकि यहाँ पे दिल्ली के अंदर में चीज़ें नहीं मिल रही हैं उसको, इंडिया के अंदर में नहीं मिल रही है, वहाँ पर वो चीज़ें विकसित हैं, तो वहाँ पर काम करने के लिए गया है, ठीक है। तो सिंपल सी बात ये कहने का मतलब क्या, औद्योगिकरण किस प्रकार से समाज की संरचनाओं के ऊपर प्रभाव डाला। औद्योगिकरण रहेगा, इंडस्ट्रीज रहेगा, तो लोगों के आर्थिक रूप से सक्षम बन पाएंगे, शिक्षित हो पाएंगे, तकनीक का उपयोग कर पाएंगे, ठीक है। और समाज के अंदर में किस तरह विकसित होना है, क्या रोल रहेगा उनका, ये भी उनको समझ में आता है, उसके हिसाब से वो बढ़ पाते हैं। तो सिंपल सा आपको यहाँ पे औद्योगिकरण का रोल बताना है समाज के अंदर में कि किस प्रकार से रोल रहा है औद्योगिकरण का, ठीक है। समझ में आता है? इजी क्वेश्चन है और करवाए हुए हैं, सारे क्वेश्चन करवाए हुए हैं। इवन दो यार पता है क्या, सिंपल सा क्या रहता है कि अगर आप Ma History के स्टूडेंट हो तो इतना आप खुद भी देख वेख के कर सकते हो कि किस तरह से क्वेश्चंस चल रहे हैं, ठीक है, किस तरह के क्वेश्चंस बन रहे हैं, तो इतना ईजिली आप कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर में बात करते हैं कि आधुनिक काल में प्रवास, प्रवास मतलब क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह जो विस्थापित करते हैं उसको प्रवास कहते हैं। इतिहास का यूरोपीय दास्तां क्या है वो बताना है। अब देखो बाकी जगह पे मैं बिहार से दिल्ली में आके आ के रह रहा हूँ, काफ़ी सारे आप में से ऐसे होंगे जो यूपी से आए होंगे, मध्य मध्य प्रदेश से आए होंगे, कोई राजस्थान से होगा, कोई गुजरात से होगा, अलग अलग जगह से दिल्ली के अंदर में आके हम विस्थापित हुए, प्रवास किए, दिल्ली के अंदर में आके रहने लग गए, विस्थापित हो गए, ठीक है। तो उसी तरह से ये अब पूछा जाता है कि हमारा क्या एक सिस्टमेटिक ढंग से हमने प्रवास किए, तो बिल्कुल भी नहीं भैया, उठाए बैग चल दिए और हमें पता ही नहीं था कि कहाँ पे क्या रहना है। दिल्ली के अंदर में आए, जैसे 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 समय बीता धीरे धीरे करके एडजस्ट चल होते चले गए या किसी की जान पहचान के थ्रू आए और रहने लगे। पर आप यूरोपीय प्रवास की अगर बात करो, यूरोपीय विस्थापन की बात करो, तो विस्थापन अलग होता है, प्रवास अलग होता है, ठीक है। इसके अंदर में क्या डिफरेंस होता है, चलिए आप बताइए कमेंट करके, देखते हैं कितने व्यूवर्स को पता है कि प्रवास और विस्थापन में क्या अंतर है। तो यूरोपीय लोगों ने जब प्रवास किया तो एक पूरा सिस्टमेटिक ढंग से प्रवास किया, पूरे घोड़ा गाड़ी पूरा अपना ना जानवर वानवर लेकर सही तरीके से भारत में आए, ठीक है। भारत में आए, उन्होंने भारत को ही गुलाम बना लिया बाद में, ठीक है, तो किस तरीके से प्रवास हुआ, प्रवास का इंपैक्ट क्या पड़ रहा था और मेन रीज़न क्या था प्रवास का, दूसरे महाद्वीप में जाने का क्या रीज़न था। उसके साथ में वो अगर अपने साथ में घोड़ा गाड़ी ले गए ना तो साथ में बीमारियां भी ले गए, जो उनके वहाँ पे बीमारी थी वो भी उनके साथ साथ में ही वहाँ पर आई। ठीक है, तो ये भी चीज़ें देखा जाता है। यहाँ पे प्रवास का देखोगे ना, मेनली क्या था, समुद्री मार्ग की खोज करना, व्यापारी व्यापार को एक्सप्लोर करना, किस तरह से बिजनेस कर सकते हैं, कहाँ कहाँ पर बिजनेस कर सकते हैं, कौन कौन सी चीज़ों का बिजनेस कर सकते हैं। जैसे भारत की खोज में जो ज़्यादातर लोग आए या फिर जो भी आए, अंग्रेज भी आए, वो भी व्यापार के लिए आए थे, बिजनेस के लिए आए थे। उसके बाद में देखोगे व्यापार के साथ साथ में क्या देखने के लिए मिलता है हमें कि किस तरह का तकनीकी उपयोग, जैसे कुछ नई टेक्नोलॉजी की खोज में कि यार वहाँ पे क्या पता इस तरह का चीज़ उपयोग में होता था, ठीक है, तो वो देखने के लिए आ गए। कुछ क्या होते थे कि यार वहाँ पे मसाले बहुत फेमस है वहाँ के, ठीक है, तो वो देखने के लिए चले गए। तो इस तरीके से जो चीज़ें चल रही थी ना, उसके अंदर हमें पता चलता है कि किस प्रकार का स्वरूप रहता है व्यापारीकरण का, औद्योगिकरण, मतलब आधुनिक काल के अंदर में जो यूरोप का प्रवास किया जा रहा था, यूरोप से प्रवास किया जा रहा था, उसमें क्या दास्तां रहती है वो आपको बताना है यहाँ पे, सिंपल सा, ठीक है, समझ में आता है। क्वेश्चन नंबर सेवन में हम बात करते हैं यहाँ पर किस प्रकार जर्मनी और इटली का एकीकरण ने नवीन कूटनीतिक कौशल का जन्म दिया और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में राष्ट्र राज्यों की भूमिका को पुनः परिभाषित किया। देखो, एक ऐसा दौर था, मान के चलो आप तीन दोस्त हो या चार दोस्त हो, आप चार दोस्त हो, चार में से क्या होता है कि दो दोस्त ना मतलब बहुत अच्छे से गेम खेल रहे हैं, मतलब मस्त एकदम चल रहा है, दो दोस्त को आप बुलाना भूल गए, बाद में आप उन्हें बोलते हो कि ठीक है भाई तू भी आजा खेल ले। अब आपका दोस्त है तो आप क्या करोगे, गेम दोबारा से स्टार्ट करोगे, उसको थोड़ा बहुत सिखाओगे कि ऐसे ऐसे करके गेम करना है। तो सेम क्या था, यूरोप की जितनी भी कंट्री है वो क्या करती थी उस समय पे सब उपनिवेशवाद का तकनीक अपना रखी थी, उपनिवेशवाद के ऊपर में वर्क कर रही थी, साम्राज्यवाद के ऊपर में वर्क कर रही थी, अपने साम्राज्य की सीमा का विस्तार कर रही थी। जर्मनी और इटली उस समय तक शांत थे, उनको इसके बारे में आइडिया नहीं था, उनको बताया नहीं गेम खेल रहे हैं ये सारे। बाद में जब उनको पता चलता है तो दोनों भी इस गेम के अंदर में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और दोबारा से साम्राज्यवाद का एक दौर शुरू कर देते हैं। ठीक है, तो ये इस पूरी इस क्वेश्चन के अंदर में आंसर बनता है, जिसके अंदर में आप बताओगे कि किस तरह से मतलब ये पूरा जो ये टाइम पीरियड रहा जहाँ पे इटली और जम जर्मनी की बात करते हैं उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में यूरोप के अंदर में राष्ट्रवाद की जो विचारधारा थी वो अपने चरम पर पहुंच चुकी थी। इसके साथ साथ में राजनीतिक विचारों का विभाजन उत्पन्न हो चुका था। यूरोप के अंदर में जो राजनीतिक पटल पर जो नवोदित जो नए नए राष्ट्र बनकर उभर रहे थे, विशेषकर जर्मनी और इटली, उनकी राजनीतिक भूमिका पेश करने की बात की जाती है, किस तरह से वो सशक्त थे उसके बारे में बात की जाती है। जर्मनी में इटली अपने राष्ट्रीय एकीकरण के बाद वो महसूस करते हैं कि यार उनको आर्थिक विकास और साम्राज्यवादी में काफ़ी पिछड़ चुके हैं, मतलब बहुत पीछे हो चुके हैं, आर्थिक विकास नहीं हो पाया उनका, साम्राज्यवादी विकास नहीं हो पाया। तो उसके बाद वो क्या करते हैं कि राष्ट्रवादी सरकारों के सहारे वो अपने आप को आर्थिक गति प्रदान करने की कोशिश करते हैं, साम्राज्यवादी होड़ में लग जाते हैं, दूसरे राज्यों को अपना गुलाम बनाना स्टार्ट करते हैं, अपना साम्राज्य का विस्तार करना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, और जो उनके शासक थे वो भी इसके अंदर में शामिल होते हैं और किस तरह से वो कूटनीतिक तौर पर, राजनीतिक कूटनीतिक संबंधों के आधार पर, अलग अलग तरीके के आधार पर अपने साम्राज्य का विस्तार करते हैं, उसके बारे में हम इस चैप्टर के अंदर में पढ़ते हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन के अंदर में पढ़ते हैं और बताते हैं। क्वेश्चन नंबर एट के अंदर हम बात करते हैं कि छाप तकनीक का विकास और समाचार पत्रों के प्रादुर्भाव, ठीक है, वास्तव में एक क्रांति थी, उसके बारे में बताइए। अब देखो, जब हम इसके बारे में बात कर रहे होते हैं कि किस तरह से छाप तकनीक के बारे में, अगर छाप तकनीक नहीं होता तो जो आप कल क्वेश्चन पेपर देकर आए हो एग्जाम के अंदर में, जो क्वेश्चन पेपर था जिसकी ये स्कैन करके कॉपी है, ठीक है, तो उस कैसे होती वो छाप तकनीक नहीं होता तो किस चीज़ पे लिखा होता भाई? तो क्या होता कि मिट्टी के ऊपर में सरकंडे से लिखा होता कि छाप तकनीक का विकास हो रही, इस तरह से ही क्वेश्चन बनकर आता ना। आज हमारे पास पेपर है, प्रिंटिंग पेपर है, तो जिसने हमने प्रिंट कर लिया। आज जो आप बुक पढ़ रहे हो प्रिंट कर लिया, ठीक है। जो मैं आपको ये पूरा बता रहा हूँ प्रिंटिंग बुक में से ही तो देख के बता रहा हूँ भैया ये चीज़ ऐसे ऐसे है, पढ़कर बता रहा हूँ, देख कर बता रहा हूँ, जो भी है, ठीक है। आप आज के समय में अपने डॉक्यूमेंट्स रख रखे हो, बाकी चीज़ें रख रखे हो, कोई बुक पढ़ते हो, किसी चीज़ के बारे में पढ़ते हो, तो ये छाप तकनीक के कारण से ही हम उसको प्रिजर्व कर पाए, उसको रख पाए, उसको पढ़ पाए, ठीक है। तो क्या परिवर्तन का दौर रहा ये तो आप देख कर, मतलब आप इसको कल्पना करके भी लिख सकते हो कि किस तरह का रहा, ठीक है, प्रादुर्भाव किस प्रकार से रहा, एक क्रांति किस प्रकार से रही छाप तकनीक का, ठीक है, इसका इंपैक्ट क्या रहा सोसाइटी के अंदर में, ये बता सकते हो, ठीक है। चलिए यहाँ पे एक क्वेश्चन ऑफ द वीडियो में छोड़ना चाहूँगा, जिसमें आपको बताना है कि प्रिंटिंग प्रेस की जो स्थापना थी सबसे पहले कहाँ हुई, सबसे पहले छपाई का कार्य कहाँ पर किया गया और कब किया गया। आप देखते हैं कितने व्यूवर्स को इसका आंसर पता है। थोड़ा अजीब आंसर है, हमारे क्वेश्चन पेपर से मैच नहीं करता, बट फिर भी छाप का अगर हम क्वेश्चन कर रहे हैं तो आप बताइए, देखते हैं कितने लोगों को पता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, जहाँ पे हम बात करते हैं उपभोक्तावाद के बारे में। उपभोक्तावाद की व्याख्या दीजिए, उपभोक्तावाद की प्रलोचनात्मक चर्चा कीजिए। उपभोक्तावाद है क्या? देखो, जो हम उपभोग कर रहे हैं, ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, उपभोग कर रहे हैं ना, हम एक औद्योगिकरण पूंजीकरण, मतलब उपभोक्तावाद को समझने के लिए औद्योगिक पूंजीवाद दृष्टिकोण, मार्क्सवादी समाजवादी दृष्टिकोण, जन सांस्कृतिवादी दृष्टिकोण और भौतिक सांस्कृतिक और भौतिक राजनीतिक दृष्टिकोण को अपनाया जा सकता है। इन तरीकों से हम इनको उपभोक्तावाद को समझ सकते हैं। एक उपभोक्तावाद मतलब क्या, आधुनिक काल में उपभोक्तावाद शब्द का अर्थ क्या होता है, लोगों द्वारा अपनी आवश्यकताओं की वस्तुओं का उत्पादन को प्राप्त करने के लिए कोशिश करते रहना, प्रयासरत रहना, ठीक है, वो उपभोक्तावाद की प्रवृत्ति को दर्शाता है। अब मुझे लैपटॉप चाहिए, एक नया लैपटॉप लेने की सोच रहा हूँ, एक नया फ़ोन लेने की सोच रहा हूँ। जो ग्रुप के अंदर मैंने बहुत सारे स्टूडेंट से पूछा भी था कि मुझे एक फ़ोन लेना है, तो क्या मैं अपनी कोशिश कर रहा हूँ कि मैं कितनी जल्दी अपने पैसे इकट्ठा कर सकता हूँ, कहाँ से ले सकता हूँ, क्या चीज़ें, कौन सा फ़ोन लेना है। तो जो मैं अपनी इच्छाओं को कोशिश के लिए आगे बढ़ा रहा हूँ ना, कि बार बार देखना, कहीं भी ऐड दिख रहा होता है फ़ोन का ना, मैं नज़र जा रही होती है, अच्छा ये वाला फ़ोन आ रहा है, ठीक है, तो ये क्या मैं अपनी इच्छाओं को आगे बढ़ा रहा हूँ और अपनी इच्छाओं के लिए उसके ऊपर वर्क कर रहा हूँ, अपने उपभोग के लिए जो मुझे ज़रूरत है उसके लिए मैं वर्क कर रहा हूँ, ठीक है, किस तरह से आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें जो दिखाता है उपभोक्तावाद को इंडिकेट करता है। उपभोक्तावाद मतलब क्या, उपभोग करने वाला जो व्यक्ति है उसको दिखाता है, उस पूरी प्रक्रिया को उपभोक्तावाद कहलाता है, ठीक है, समझ में आता है। मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत है, मैं कुछ खरीदना चाहता हूँ, ठीक है, तो मेरी प्रक्रिया क्या होगी उस वस्तु तक पहुँचने की, और जो खरीदने वाला व्यक्ति और बेचने वाला जो पर्सन है उस पूरे संबंध को हम उपभोक्तावाद के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो ईजी क्वेश्चन है पिछला जो मैंने आप सिंपल सी बात पता है क्या दोस्तों, अगर आप जून 2022 का क्वेश्चन पेपर देखते हो तो आपको ये वाला क्वेश्चन भी मिल जाएगा, ये भी क्वेश्चन मिल जाएगा। ऑलमोस्ट इसमें से छः क्वेश्चन जो आपको जून 2022 के क्वेश्चन पेपर के अंदर में मिल जाएगा। तो एक बार पहले देखो उसको, समझ में आएगा आपको कि किस तरह का क्वेश्चन पेपर था। अगर आप मॉर्निंग वाला क्वेश्चन पेपर की वीडियो देख कर गए होते तो आप बहुत अच्छे से एग्जाम देकर आ सकते थे। अगर जो भी स्टूडेंट देखकर गए होंगे उनका एग्जाम अच्छा गया होगा और अच्छे नंबर आएंगे भी, ठीक है। इनके अंदर में इसी तरीके से सिंपल आंसर लिखना है, बट नॉर्मली सबसे पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो आपका वर्ड लिमिट है उसको हमेशा फॉलो करना है। अगर वर्ड लिमिट को आप फॉलो नहीं कर रहे हो तो आपके नंबर नहीं मिलेंगे प्रॉपर, ठीक है। एक चीज़ का इसका ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम अपना वीडियो एंड करेंगे और आज जो आपका एग्जाम है MHI 04 का, तो उसको एग्जाम के लिए आप सभी स्टूडेंट्स को, अभी सभी व्यूअर्स को ऑल द बेस्ट। आप सही से एग्जाम दीजिएगा, अच्छे से एग्जाम करके आइएगा। चलिए यहाँ पे हम अपना वीडियो एंड करते हैं। Bye bye, take care, all the best.